जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। नवरात्र में एक ऐसा समय जिसमें अगर हम अपने शत्रु के नाश के लिए, अभिचार इत्यादि के नाश के लिए, प्रेत पिशाच इत्यादि नकारात्मक शक्तियों के नाश के लिए भगवती से विशेष विधि विधान इत्यादि के माध्यम से पूजा पाठ प्रार्थना करें तो अवश्य ही फलीभूत होती है। वह समय होता है अष्टमी तिथि का समापन और नवमी तिथि का आरंभ का जो काल होता है, संक्रमण काल जो होता है, जिसे हम संधि काल कहते हैं। आप लोग इसके विषय में पंडालों में जो दुर्गा पूजा का पंडाल होता है वहाँ से अनाउंसमेंट होता होगा और आप सुनते होंगे कि संधि पूजा का यह समय है, इस समय भक्तगण उपस्थित रहें। तो यह सब संधि पूजा जो है हम लोग घर में किस प्रकार से करें और इसका कैसे लाभ उठाएं, इसके विषय में आज चर्चा करेंगे। ध्यान रखें कि संधि पूजा का जो समय होता है या जो संधि काल होता है, यह अपने आप में इतना दिव्य और परम प्रभावी होता है कि कहा जाता है कि इस काल में भगवती चामुंडा पूरे प्रत्यक्ष उग्र रूप से संपूर्ण जगत में व्याप्त रहती हैं और उनकी उस उग्रता के कारण इस समग्र संसार की जितनी भी नकारात्मक शक्तियां हैं उन सभी पे ग्रहण लग जाता है, वो बंध जाते हैं, पूरी तरीके से उनके चरणों के नीचे दब जाते हैं। अब ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे की क्या कथा है, उसे भी हम आज संक्षेप में जान लेते हैं। हम सभी दुर्गा सप्तशती का जब पाठ करते हैं तो सप्तम अध्याय में इसका वर्णन है। सर्वप्रथम जब शुंभ निशुंभ देवताओं को निकाल देते हैं स्वर्गलोक से, तो देवता हिमालय पर्वत पर जाकर के भगवती की स्तुति करते हैं और स्तुति के द्वारा भगवती का आवाहन करते हैं। बोलते हैं कि हे जगदम्बा, आपने पूर्व काल में हमें वरदान दिया था कि जब कभी भी हम पर विपत्ति आएगी और हम आवाहन करेंगे तो आप अवश्य ही प्रकट होकर के हमारी सहायता करेंगे। उसी समय हिमालय पर्वत पर भगवती पार्वती जो हैं वो तपस्या करने के उद्देश्य से गई हुई थी। देवताओं के द्वारा स्तुति करने पर जगदम्बा पार्वती के शरीर से एक देवी प्रकट हुई। वह देवी जब भगवती पार्वती के शरीर से बाहर निकली तो माँ पार्वती का स्वरूप जो है वो कृष्ण वर्ण का काला पड़ गया। वह काला स्वरूप जो हिमालय पर स्थित हुआ वो आगे चल करके भगवती हिमालय की कालिका के रूप में प्रसिद्ध हुई। वही कालिका महाशक्ति है। और जो स्वरूप भगवती के शरीर से बाहर निकला था वो गौर वर्ण की थी, जिनका नाम कौशिकी था। इन्हीं को महासरस्वती का स्वरूप भी माना जाता है और अंश रूप से कहा जाता है कि विंध्य पर्वत पर जो भगवती अष्टभुजा का स्वरूप है, यह यही महासरस्वती का ही स्वरूप है। ये महासरस्वती भगवती कौशिकी जो है हिमालय पर्वत पर ही आश्रय ली, शुंभ निशुंभ के वध के लिए योजना वृद्ध तरीके से वहां पर उपस्थित हुई। शुंभ निशुंभ के जो दो दूत थे चंड मुंड, उन्होंने सबसे पहले भगवती कौशिकी को देखा और जाकर के उनकी सुंदरता का वर्णन किया। राक्षसों का तो यही काम है, सर्वप्रथम देवताओं को स्वर्ग से निकालेंगे, फिर अपने अंत के लिए अपनी बुद्धि को बोलते हैं ना कि जब किसी को कष्ट देना होता है तो भगवान पहले मति हर लेते हैं, तो इन लोगों की मति को हर लेती हैं जगदम्बा और ये मोहित हो जाते हैं।
मोहित होकर के चल जाते हैं अपने मृत्यु का आमंत्रण देने। तो चंडमुंड जाकर के सुंदरता का बड़ाई किए कि अरे बड़ी सुंदर स्त्री हैं, आपके पास तो इस संसार का समग्र जो उत्तम वस्तु है आपके या आपके भाई के पास, शुंभ निशुंभ के पास जो है उपस्थित है। चंडमुंड वर्णन कर रहे हैं कि वरुण देवता का छत्र जिससे सोने का वर्षा होता है आपके पास है, इंद्र का ऐरावत हाथी आपके पास है, अरे यमराज का जो कालदंड है वो भी आपके पास है, तो फिर क्यों ना संसार के सबसे सुंदर और उत्तम स्त्री भी आपके पास ही हो। सुंदरता का वर्णन सुन करके शुंभ निशुंभ जो थे वो अपने दूत सुग्रीव को भेजते हैं कि जाओ तुम जाकर के बात करो और उस स्त्री को यहाँ लेकर के आओ। तो सुग्रीव जाकर के बहुत चाटुकारिता से डरा के धमका करके भगवती से कहता है कि आप जो है या तो स्त्रीलोकी के जो विजेता हैं शुंभ और निशुंभ, उन दोनों में से किसी एक का आप चयन कर लीजिए और उनके अर्धांगिनी बन जाइए। तो भगवती बड़ा गर्व से कहती हैं कि मैंने तो प्रण कर रखा है कि जो मुझे संग्राम में जीत लेगा वही मेरा पति बनेगा भविष्य में। तो सुग्रीव बोलता है कि इतना अभिमान ठीक नहीं है, तुम अगर अभी नहीं चलोगी तो जो ये अभिमान है तुम्हारा, इस अभिमान को, इस गौरव को धूल में मिलाते हुए वो शुंभ निशुंभ जो है बाल पकड़ के घसीटते हुए लेकर के जाएंगे, तब तुम्हें अच्छा लगेगा। भगवती बोली कि अब मैं क्या करूं, अब तो मैंने प्रण तो ले लिया है, अब तो मैं अपने प्रण को कैसे बदल सकती हूँ, मैंने कमिटमेंट तो ले लिया है। जाकर के सुग्रीव बोला कि भाई वह तो ऐसा ऐसा बोल रही है महाराज, क्या करें। अब शुंभ निशुंभ का भाई ईगो हर्ट हो गया कि अरे बाप रे, एक लड़की होकर के, एक स्त्री होकर के इतना अभिमान कि वो मुझे इस तरीके से बोल रही है। उन्होंने अपने दूत चंड और मुंड को, पहले ध्रुमलोचन को भेजा कि हे ध्रुमलोचन जाओ और उसे बाल पकड़ करके घसीटते हुए लेकर के मेरे पास आओ। ध्रुमलोचन गया तुरंत, धुएं जैसा शरीर जहां तहां प्रकट हो जाता, प्रकट हुआ। चलो तुम बुलाए हैं स्वामी। भगवती बोली कि नहीं मैं तो नहीं जाऊंगी। तो इसने डराना धमकाना फिर शुरू किया। जब देखा कि नहीं जा रही हैं तो लपका भगवती की ओर कि पकड़ के ले जाएंगे। दो प्रकार का वर्णन आता है तंत्र ग्रंथों में। यहाँ प्रयोग के अनुसार माना गया है कि सिंह जो थी भगवती के जो केसरी थे, जो सिंह थे, जो धर्मराज का साक्षात स्वरूप शिव और विष्णु के स्वरूप माने गए हैं, उन्होंने हुंकार किया था, दहाड़ा था, जिसके गर्जना से ध्रुमलोचन का जो सेना था वो उसका नाश हो गया। और भगवती जो थी उन्होंने हुंकार किया, केवल हुंकार की ध्वनि से जो है ध्रुमलोचन जो है जल करके भस्म हो गया। इसीलिए कहा जाता है कि मंत्र का उच्चारण अत्यंत आवश्यक है। जो हम लोग हुम हुम फट फट जो फटाफट पढ़ लेते हैं ना, कहीं भी मंत्र को बिना जाने सुने जो लोग पढ़ देते हैं, इसीलिए जो है दिक्कत हो जाता है। किस जगह में हुमकार का हुम रहेगा, मकार रहेगा कि अहंकार रहेगा, अनुस्वार में पढ़ेंगे कि मकार में पढ़ेंगे, इसीलिए बड़ा आवश्यक होता है जानना। भगवती केवल हुंकार मात्र से जो है ध्रुमलोचन का वध कर दी, जला के खत्म कर डाली। जैसे ही पता चला उधर शुंभ निशुंभ को तुरंत चंडमुंड को भेजें। अब चंडमुंड आए तो चंडमुंड को देख करके भगवती कौशिकी जो है उनके ललाट से एक देवी प्रकट होती हैं जिनके शरीर में केवल हड्डियां ही हड्डी थी, मांस से शरीर केवल ढका हुआ था, चमड़े से केवल शरीर ढका हुआ था, एकदम पतली दुबली सी, अत्यंत भयानक दिख रही थी, दांत कटकटा रही थी, बहुत बड़ी थी, जीभ लटक रहे थे मुंह से बाहर, अत्यंत भयावह स्वरूप था। प्रकट होती ही हुए चंडमुंड के सेना के ऊपर टूट पड़ी। इतनी जबरदस्त और तीव्रतम तरीके से वो वध करने लगी दानवों का कि दानवों का हालत खराब हो गया, भय व्याप्त हो गया। देखिए, जब युद्ध क्षेत्र में एक जो ये चीज़ होता है ना कि जब शत्रु वार करना शुरू करता है ना, तो दूसरे सैनिकों के ऊपर वार होते देखे भी दूसरे सैनिक जो होते हैं वो डर भय जाते हैं, भय में चले जाते हैं कि अरे बाप रे, शत्रु कितना तीव्रतम तरीके से प्रहार कर रहा है, इतना मतलब निर्दयता से वध कर रहा है। और वो जो देवी प्रकट हुई थी वो तो इनके सेनाओं का रथ का रथ उठा करके मुंह में डाल के खा जा रही थी, हाथी घोड़ों को सीधा चबा जा रही थी। इतना भयावह वहां मारकट मचा के रख दी कि चंडमुंड का जो है सेना धाराशायी होकर के भागने लगा। अब चंडमुंड जब सामने आए युद्ध करने के लिए, भगवती बांध करके दोनों का सर ही काट डाली और उस मस्तक को लेकर के गई क्रोध में व्याप्त भगवती कौशिकी के पास जा करके उनको चढ़ा दी। बोले कि हे भगवती, हे कौशिकी, आप इन महापशु चंडमुंड का शीश को स्वीकार कीजिए और स्वयं जो है आप शुंभ निशुंभ का वध कीजिए। भगवती कौशिकी प्रसन्न होकर के उन देवी से बोली, क्योंकि आपने चंड और मुंड का वध किया है, इसलिए भविष्य में आपका नाम चामुंडा हर तर हर जगह जो है व्याप्त होगा, प्रसिद्ध होगा। और वही भगवती चामुंडा का स्वरूप आज हम सभी इस संधि पूजा में उनके स्वरूप का पूजन करते हैं। और इसलिए ही ये इतनी उग्र हैं, इतना तीव्र हैं कि जब वो प्रकट होती हैं, उनका प्रकट होने का काल माना गया है तंत्र ग्रंथों में यही संधि काल, जब वो प्रकट हुई थी। और संधि काल का समय बड़ा कम होता है, उन्होंने उस युद्ध को संधि काल में ही समाप्त कर दिया था। चंडमुंड के युद्ध को इतने कम समय में, मान के चलिए कि 25 मिनट से लेकर के मैक्सिमम 45 मिनट तक का समय मिलता है अभी के हिसाब से जो हम लोग संधि काल का पूजन करते हैं। तो ऐसा माना गया है गुरु परंपरा के जो उच्च वर्ग के बुजुर्ग जो तांत्रिक हैं, वयोवृद्ध अनुभवी हैं, वो जब इस सभी चीज़ का वर्णन करते हैं तो बताते हैं कि भगवती ने इतने ही क्षण में कितने ही अक्षौहिणी सेनाओं का, अक्षौहिणी का मतलब पता नहीं कितना कोटि होता है, उसकी गणना है कई करोड़, अक्षौहिणी सेना को उन्होंने इतनी जल्दी ही साफ कर दिया था। इतनी वेगवान थी, इतनी तीव्र थी। तो इसलिए ये प्रयोग जो आज हम बताने वाले हैं अत्यंत तीव्र और उत्तम प्रयोग है, लाभ देने वाला प्रयोग है। तो ये तो इसका कथा हो गया। बातें हैं कि इस विधि विधान को किस प्रकार से करेंगे। इस विधि को करने के लिए सर्वप्रथम जो है आ, यह आवश्यक नहीं है कि इस विधि को वही करें जो कि नवरात्र में व्रत इत्यादि किए हों। जो नवरात्र व्रत नहीं किए हैं वह अष्टमी का अगर उपवास केवल कर रहे हैं तो भी इस विधान को कर सकते हैं।
इस विधान को करने के लिए आपको क्या क्या सामग्री लगेगी? केला का पत्ता लगेगा एक लंबा बड़ा, ठीक है। उसके पश्चात आपको चौमुख दिया ग्यारह, तीन दिया आपको एक मुंह वाला, रुई की बाती सभी में आ, आपको लाल कलावा के साथ, यानी कि एक रुई की बाती रहेगी, उसमें आप मौली धागा से उसको जोड़ा बाती कर देंगे, दो दो करके, दो दो बाती रहेगी इस तरीके से। सभी में सरसों का केवल तेल, सरसों का शुद्ध सरसों का तेल, ठीक है। तिल का तेल काफ़ी मिलावट मिलता है और अगर चाहें तो शुद्ध घी का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल सर्वोत्तम रहेगा क्योंकि शत्रुनाश, विचारनाश इत्यादि के लिए प्रयोग कर रहे हैं। उसके पश्चात आपको लगेगा ग्यारह नारियल, ग्यारह से भी अधिक नारियल लगेगा, कम से कम आप जो है तेरह नारियल रखिए, तेरह नारियल रखेंगे, तेरह नींबू रखेंगे, ठीक है। तेरह कपूर रहेगा और छब्बीस जो है लौंग रहेगा, फूल वाला लौंग। इतना सामान आपको चाहिए। अब आपको विधि किस प्रकार करना है उसे सुनिए। नहा धो करके संधि काल से पहले लाल रंग के वस्त्र को पहनेंगे। हाँ, एक प्रश्न यहाँ पहले ही बता देते हैं कि महिलाएं इसको कर सकती हैं या नहीं। ध्यान रहे कि वैसे ही महिलाएं इस प्रयोग को करें जिनको, जिनका बेटा जो है कम से कम बारह वर्ष से अधिक का हो चुका है। संभव हो तो यह प्रयोग अपने पुत्र के द्वारा करवा सकते हैं, पति के द्वारा करवा सकते हैं। बलि का जो प्रयोग है बाकी सब आप कर सकते हैं, लेकिन बलि विधान जो रहेगा, जो बलि चढ़ाना रहेगा, वो लड़के करें तो ज़्यादा उत्तम है। सर्वप्रथम जो है एक दीपक प्रज्वलित करेंगे, जो एक मुंह वाला तीन दीपक है तो उसमें से एक दीपक प्रज्वलित करेंगे और उसमें भगवती दुर्गा का आवाहन करेंगे, उस ज्योत में जातवेद दुर्गा का। यह भगवती जातवेद अग्नि के स्वरूप में आप आकर के इस दीप में प्रज्वलित होइए, उपस्थित होइए। वह कर्म साक्षी दीपक, उसी से आप बाकी सभी दीपक को प्रज्वलित करेंगे। जितने भी चौमुख दिया रहेंगे सभी में चार चार बाती लगी रहेगी, चार चारों बाती जो है जोड़ा में रहेगा, यानी दो बाती को मिला करके एक, तो दो बाती में से एक जो है बोले हैं रुआ और दूसरा जो है उसमें मौली धागा लाल रंग का जो है उसको लपेट देंगे, तो जोड़ा बाती भी हो जाएगा, लाल धागा भी हो जाएगा, अच्छा से चलेगा भी। सब में सरसों का तेला भरे रहेंगे। तो सर्वप्रथम जो है एक दीपक को जलाएंगे, उसके पश्चात जो है हाथ में अक्षत पुष्प, जल, दक्षिणा इत्यादि लेकर के संकल्प करेंगे, अपना नाम, गोत्र, स्थान का उच्चारण इत्यादि करके कि मैं अपने सभी शत्रुओं के सर्वनाश के हेतु, तंत्र विचार जो कुछ भी शत्रुओं के द्वारा किया जा रहा है उसके नाश के हेतु, जो भी षड्यंत्र कर रहे हैं उन सभी के नाश हेतु आज मैं संधिकाल में भगवती चामुंडा के यथाशक्ति, यथाविधि बुद्धि और यथाविधि यथा उपलब्ध उपचारों से पूजन करने का संकल्प लेता हूँ। यह बोलकर अक्षत फूल जो है भगवती के चरणों में समर्पित करेंगे। और सर्वप्रथम उस जो एक आप दीप प्रज्वलित किए हैं जातवेद दुर्गा के नाम से, उससे पहला दीपक जलाएंगे अपने गुरु जी के नाम से। दूसरा दीपक जो एक मुख वाला रखे हैं वो जलाएंगे गणपति जी के नाम से। उसके पश्चात जो नौ दीपक आप सजाए हुए हैं, नौ दीपक केला के पत्ता के सामने सजाए रहेंगे।
और दो दीपक जो हैं और नौ दीपक के अगर ग्यारह दीपक लाइन से रखेंगे, नौ बीच में और दो किनारे किनारे, तो बीच का जो नौ दीपक है वो भगवती चामुंडा के नौ स्वरूप के रूप में हो गया। और बाकी के जो दो दीपक चौमुख हैं, आप जहाँ बैठेंगे आपके बाईं ओर जो दीपक रहेगा वो हनुमान जी के नाम से, और आपके दाहिनी ओर जो सबसे अंतिम दीपक रहेगा वो बटुक भैरव के नाम से। तो सर्वप्रथम जो है आप जब गुरु गणपति का दीपक जला लेंगे, उसके बाद हनुमान जी का दीप प्रज्वलित करेंगे, फिर बीच के नौ जो भगवती के नाम के दीपक हैं उनका प्रज्वलन का होगा, और सबसे लास्ट में जो है आप जा करके बटुक भैरव का दीप प्रज्वलित करेंगे। फिर सभी दीपक के सामने एक एक नारियल रख देंगे, गुरु गणपति के भी दीपक के सामने, हनुमान जी भैरव जी के भी सामने, और ये नौ दीपक जो नौ दुर्गा के नाम से नौ स्वरूप का है उनके सामने भी। सभी पे गंगा जल छिड़केंगे, सभी पे लाल रंग का सिंदूर खूब सुंदर सा टीका लगाएंगे, सभी के सामने एक एक नींबू भी रखेंगे, नारियल और नींबू सभी दीपक के सामने रख दिए। उसके पश्चात जो है आप हाथ में अक्षत फूल लेकर के देवी सूक्तम का पाठ करेंगे। देवी सूक्तम के पाठ से ही भगवती कौशिकी का आवाहन हुआ था, वो प्रकट हुई थी। और अभी आपको संधि पूजा में देवी सूक्तम का ही पाठ करना है बलि चढ़ाने से पहले। देवी सूक्तम का पाठ करके फिर पुष्प को जो है जगदम्बा के पास समर्पित करेंगे। समर्पित करने के बाद आप बलि देना आरंभ करेंगे। सर्वप्रथम जो है जितने नारियल हैं उन सभी को चढ़ाना है। सभी नारियल को चढ़ा लेने के बाद आर क्रम भी वही रहेगा, पहले गुरु जी का नारियल, फिर गणपति का नारियल, फिर हनुमान जी का, फिर नौ दुर्गा का, और फिर लास्ट में बटुक भैरव का। फिर नींबू को काटेंगे, नींबू भी खड़ा काटना है। नींबू काट काट करके उस पर रोली लगाते जाएंगे और जल आचमनी से जल डालते जाएंगे। हर नींबू के पास में तीन तीन बार थोड़ा थोड़ा सा जल गिराते जाएंगे। तो इस तरीके से बलि पूजन आपका संपन्न हो जाएगा। ये कर लेने के पश्चात आप जो है अब या तो भगवती की कोई स्तुति, कोई पाठ करना चाहें तो वो कर सकते हैं, और उसके पश्चात आरती करेंगे। आरती करने के पश्चात क्षमा प्रार्थना इत्यादि करेंगे। जो भी बलि पूजा में नींबू चढ़ाया गया है उन सभी को देववृक्ष के नीचे या नदी में विसर्जन करना है। और नारियल जो भी है वो घर परिवार के लोग ही केवल खाएंगे, बाहर के लोग उसे नहीं खाएंगे। साथ ही साथ जब यह पूजा आपका पूर्ण होगा, आरती से पहले सभी के सामने एक एक कपूर रखेंगे और उस पर दो दो लौंग रखेंगे फूल वाला, और उसको भी प्रज्वलित करेंगे। उसके बाद ही आरती करेंगे। तो इस प्रकार से यह संधि पूजा का विधान जो है, बलि विधान जो है, उसे पूर्ण कीजिए। भगवती जगदम्बा की कृपा से आपके अनेक कष्ट, दुख और संकटों का नाश भगवती चामुंडा क्षण भर में कर देंगे। इस विधान से संबंधित अगर आपके कोई प्रश्न रह गए हों इसको सुनने के पश्चात, तो समय रहते उसे कमेंट कर दीजिए ताकि संधि पूजा से पहले उसका जवाब दे दें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, वहाँ भी आप चाहें तो मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। आशा करते हैं इस विधान से आप सभी को लाभ प्राप्त होगा। भगवती चामुंडा हम सभी के दुखों को दुखों का नाश करेंगी। आप सभी से एक छोटा सा निवेदन भी है कि जो कुछ भी विधान आप किसी से भी सुन करके करते हैं, हमसे या किसी अन्य से भी आप सुन के कोई विधान पूजा को कर रहे हैं तो उससे ऋण दोष लगता है। उसकी मुक्ति हेतु भगवती के समक्ष एक दीपक अवश्य प्रज्वलित करना चाहिए। और अगर आप खुशी से कुछ दान दक्षिणा इत्यादि की इच्छा करते हैं तो मंदिर में दे सकते हैं। यहाँ देना चाहें तो इस वीडियो में थैंक्स बटन दिया गया है, उसमें आप जो आपकी इच्छा हो वहाँ जो भी ऑप्शंस दिया गया है चाहें तो वह भी आप दे सकते हैं। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।